इस जो चाप्टर है जिसका नाम पर्मुटिशन्स और कॉमिनेशन्स है पहले यह बता दे हैं कि हम दो पढ़ना क्या चाहते हैं इस चाप्टर एक सिप्ल एक्जाम्पल लेते हैं एक्जाम्पल मान लीजिए कि मेरे पास चार शर्ट है और टीन ट्राउजर्स है और शर्ट्स शर्ट्स का नाम है स1,S2,S3,S4 शर्ट्स ट्राउजर्स का नाम है P1,P2,P3 और हम आपसे एक क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि हम कितना तरह से हम अपने शर्ट्स को सिलेक्ट कर सकते हैं एक दिन में कोई एक ही पहनेगे आज कौन सा पहने तो चार में से कोई एक को है four choices और ट्राउजर्स कितने तरीका से हम चुन सकते हैं तो तीन तरीका से चुन सकते हैं चुन ले या P2 चुन ले या P3 चुन ले चुनते बखत जो शब्द बोलेंगे न स्टेट्मेंट उसको ध्याम दिजेगा हम कितने तरीका से ट्राउजर्स को चुन सकते हैं तो हम क्या बोले या हम P1 चुन सकते हैं या P2 या P3 इंग्लिश में उसको और बोडते हैं जिसको हम हिंदी में या बोड रहे हैं तो आई में चूज P1 और P2 और P3 तो कितना choice हो गया तो हम add कर दिए हैं अगर हम ऐसा पूछें कि हम कितना तरह से एक शर्ट एंड एक पैंट चुन सकते हैं अब सुनी अध्यान से हम अब बोल रहें and there are two words इस पे stress है मेरा और and जब भी हम और बोलेंगे हिंदी में उसको बोलते वकत या बोलेंगे और इसको और बोलते हैं बस इतना ही बात बोलने में सवाल बन जाता है जैसे हम पूछें कि कितने तरह से आप shirts को चुन सकते हैं जैसे हम options दिखा रहे हैं हम S1 shirt के साथ जोड़ा बना देते हैं P1 and यह एक जोड़ा है S1, P1 is one choice S1, P2 is another choice हम curly bracket में अपने एक-एक selection या combination या choice एक ही meaning का तीन shirt है हम दो तरह का सवाले हां discuss कर रहे हैं पहला कि इन चार में से कोई एक shirt चुनने का कितना तरीका था मेरे पास और अब पूछ रहे हैं कि एक इसमें से and एक इसमें से चुनने का कितना तरीका है मेरे पास पहला सवाल जब इसमें से सिर्फ एक शर्ट चुनने का बात था, तो these were my choices, एक सेट के रूप में दिखा रहे हैं, एक choice, दूसरा choice, तीसरा और चौथा, पूल कितना choice है मेरे पास, हमको उसी संख्या से मतलब है, हम नहीं चाहते हैं कि आप हमको लिख के दिखाएं, these possible choices, हमको भींती करके बता दीजिए, कैठो, यह जो chapter है ना, इस chapter में आप यहीं सीखते हैं, the art of counting, यहीं सीखते हैं, और इसका जो fundamental rule है, counting का, उन्हें जोड़ना है ना, यह विकल्प, दूसरा विकल्प, तीसरा विकल्प, कुल कितना विकल्प है मेरे पास, सबको add करके बताना है, तो addition दो ही तरीका से हो सकता है, या तो इस symbol का इस्तिमाल करके, या इस symbol का इस्तिमाल करके, गुना, गुना is also addition, two into three जब लिखते हैं, तो आप actually दो और दो और दो ती बार add करके, so there are only two fundamental rules of counting, जैसे अभी हम पूछे पहला सवाल, तो उसमें आप जवाब दिये, सब choices को add कर दिये, one plus one plus one, और जवाब दे दिये, चार choice, अभी जो सवाल है, दोनों में से एक एक चुन के बताईए, कितना choices है मारे पास है, एक choice, दूसरा choice, s1, p3, इसी तरह से, s2, p1, ये shirt, ये pant, ये shirt, ये pant, तो सब को हम नहीं चाहते हैं कि आप हमको लिख के बताईए choices, हमको गिंती करके बता दीजे, यहां पे cat why, बिना लिखे, गिंती करे, यही हम लोग को सीखना है जाते है, सारा choices जब लिख देंगे, तब तो गिंती करने में कहां कुछ रह जाएगा, कि तब तो है, ये choice, या ये choice, या ये choice, जब भी या हो, आपके वक्ते में, तो समझे कि सब को add करना है, कुछ लिखना है, हम चाहते हैं कि लिखे ही नहीं और जवाब दे ले, तो कैसे संभव है, शर्ट चुनने का कितना तरीका है आपके पास, इस जो set लिख रहे हैं, एक सेट में एक choice, यहाँ दो रिक्त अस्थान समझिये कि है, dash, dash, इन अस्थानों को भरना है, इस अस्थान में शर्ट डालेंगे और इस अस्थान में एक pen, तो इस अस्थान को भरने का कितना तरीका है आपके पास तो इनमें से कोई एक इस या दिस या दिस तो चार तरीका है एड़ कर भी चार और इस अस्थान को भरने का कुल कितना तरीका है आपके पास तो फिर आप एड़ किये इस पैंट और इस पैंट और इस पैंट और इस पैंट और तीन तो इस combination का कितना तरीका आपके पास है तो अभी हम देखे हैं उसी से सीख करके अपना हम दो उपाइड होग रहे अगर आप इस अस्थान को S1 से भर देते हैं एक शर्ट से तो आपको तीन possible विकल है S1, P1, S1, P2 S1, P3 For every choice of a particular shirt you have three choices for pants and shirt की लिए कितना choice है तो चार So the answer should be four times three तो जब भी आपको and गोले जैसे हम लोग इसी सवाल को अभी लिखेंगे नहीं सीधे बताएंगे जब भी ऐसा situation हो कि आपको दो choice को मिना करके एक choice करना है आपको question देखिया ऐसे है find the number of combinations that can be made You have to choose one shirt and one pant तो जैसे ही बीच में end आएगा आप तो नो choices को गुना करके answer लिखेंगे केवल आप जब सवाल को पढ़ियेगा ना आपके बोलते वक्त ही जब मुझ से आपके या निकलेगा तो समझ जाएगा कि हम को सभी choices को end करना है जब भी मुझ से end निकलेगा शर्ट चुनने का इतना तरीका है end अब उसके बाद पैंट चुनने का इतना आप उल्टा ही बो सकते हैं पैंट चुनने का कुल तीन तरीका है तो जब भी end सुनेंगे question में तो multiplication करना है तो या तो आपको सारा choices को add करना होगा या सभी choices को multiply करना एक group है of 30 boys and 20 girls यानि टोटी 50 लोग है आपको इन में से एक group leader चुनना है कोई restriction नहीं है कि आप लड़का को चुनियेगा या लड़की को चुनियेगा आपको जूस को चुनना है चुन लीजे एक group leader तो कितना तरह से आप चुन सकते हैं जोटल number of choices you have या तो इस group में से कोई को चुन लीजे या इस में से चुन लीजे and नहीं है दोनों में सकोगे अनिकोल पचास विकल थे आपके पास D1, D2, D30 नाम देजे boys का and G1, G2 dot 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 G20 नाम देजे boys का तो इन वन आप चुन सकते हैं so you have 50 choice in how many number of ways can a group leader be selected from this lot? the answer is 50 लेकिन अगर हम पूछे कि इस group में से हमको दो लोग को बनाना है group leader एक लड़का में से कोई and एक लड़की में से कोई बस जैसे ही आप इस fundamental rule को सीखे के ना अब आपको लिखने का जरुवत नही है choices जैसे हम choice मता सकते हैं group leader का लिखने के लिए के लिए B1 G1 is one choice B1 G2, B1 G3, B1 G4 B1 dot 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 B1 G20 वीस वितल्क होगे अब B2 G1 B2 G2, B2 G3, B2 G4 वीस और होगे है और every one particular choice from this lot there are 20 possible choices और इसमें 30 choices so the answer should be this time 600 30 multiplied by कोई point है A कोई दूसरा point है B और एक तीसरा point है C हम यहां से C तक जाना चाहते है A से B तक जाने के लिए there are three possible ways तीन सड़क है हम इनमें से कोई एक चुम सकते हैं और B से C तक जाने का दो रास्ता भी आनको है तो हमको अगर A से C जाना है इन सड़कों का कुछ नाम हम रख दे S1, S2, S3 और R1 और R2 तो बताये कितना तरह से हम जा सकते हैं A से C तर जैसे हम S1 followed by R1 इन तीन में से कोई एक चुनेगे AND उसके बाद हम उन दो में से कोई एक रास्ता चुनेगे आप ऐसे ही न बोलिएगा आप बोलके देखिए जैसे ही आप AND बोलना सीख गए या और बोलना सीख गए बस ये चैप्टर समाथ हुआ fundamental सही है हम इसके बाद कुछ-कुछ formulas और बनाते चले जाएंगे धेड़ सारा सवाल discuss करेंगे to make ourselves more comfortable तो एक mathematician के लिए बस यही है move जो भी बोल गए अगर हम पूछेंगे A से B जाने का मेरे पास कितना choices है तो answer is या तो यह सड़क या यह सड़क मतलब तीन विकल्प है B से जाने का कितना विकल्प है मेरे पास A से C जाने का कितना विकल्प है तो यह आंसर इस थी ताइमस टू 6 और कोई कहे कि जरा हम कोई यह समझा दो तो समझा देंगे लिखके S1 followed by R1 यह एक तरीका है A से C जाने का S1 followed by R2 यह दूसरा तरीका है कर्णी ब्रैकेट में लिखकरके अपने choices को लिखके लिखा देंगे all the six choices S2 R1, S2 R2 S3 R1, S3 R2 these are the six possible ways अगर हम कुछे होते कि A से B जाना है और फिर वापस A आना है C नहीं जाना है अब बताइए कितना तरीका मेरे पास है घर से चले B तक है, अभी से वापस घर आ है, how many ways can I do this A से B तक जाने का मेरे पास 24 से 3 इन में से कुई एक and B से वापस A लौट में का मेरे पास 3 लिखाना गए S1 से, लौटे S1 से यह एक तरीका, गए S1 से लेकिन लौटे S2 से, गए S1 से लौटे S3 से, लगए लगए नौ तरीका है मेरे पास और 9 तरीका हम लिख देंगे अगर बोल ये गाते बट अभी हम लोग interested है, कुल कितना तरीका है, जवाब दे दीजे बिना कलम उठाए This is what we are going to learn in this chapter the rules of counting which only involves addition या multiplication इस chapter शुब करने के पहले कुछ एक नया mathematical symbol हम लोग उज़ करेंगे इस chapter जिसके बारे में एक बार विस्तार से पढ़ेंगे जब एक और chapter पढ़ते हैं binomial expansion उसमें हम इस symbol के बारे में जरा विस्तार से बताएंगे और अभी हम संख्षेप में बता देते हैं जितना अवश्यक है इस chapter को करने के यह दो नया symbol है एक ऐसा जिसको हम n factorial होते हैं इस symbol को n factorial ऐसे पढ़ते हैं इसका एक ऐसा symbol भी है इस तरह से लिखेंगे तो factorial n करेंगे और इस तरह से लिखेंगे तो n factorial करेंगे इस exclamation mark वाला जो symbol होता है और इसका क्या मतलब होगा तो मतलब यहां लिखें n factorial का मतलब n इहां एक natural number है यानि 7.2 factorial ऐसा नहीं बोलेंगे अब जब बोलेंगे 6 factorial तो हम mean कर रहे होंगे 6 into 5 into 4 into 3 into 2 into 1 यह mean कर रहे है 4 factorial mean कर रहे होंगे 4 into 3 into 2 into 1 अगर हम कहीं लिखेंगे 6 factorial divided by 4 factorial तो उपर में 6 से लेके 1 तक और नीचे में 4 से लेके 1 तक जो काटियेगा तो 6 into 5 बचल जाएगा यह एक सिंबल हम लोड़ी लूज करेंगे यहाँ n factorial का definition लिख दिया है n multiplied by उससे एक छोटा वाला natural number n-1, n-2 dot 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 यह dot symbol है अगर हम 2 real number के बीच में dot लिखते हैं नीचे और 2 real number के बीच में dot लिखते हैं उपर उठाके बीच में dot तो यह decimal है 5.3 लिखे हैं इच मींज 5 plus 3 by 10 अगर हम 5.32 लिख दें तो इच मींज 5 plus 3 by 10 plus 2 by 100 और यहां जब बीच में लिखेंगे नीचे नहीं थोड़ा उपर उठाके बीच वीच तो उसका मतलब होगा 5 multiplied by 3 लिखा हुआ है तो बीच में dot है यह नीचे करके dot नहीं बीच में which means product so product of the first n natural numbers को कहेंगे n factorial और एक symbol बना रहे हैं ncr बोलते हैं इसको c है left hand side उपर उठाके लिखेंगे super script बोलते हैं नीचे लिखते हैं तो इसको subscript बोलते हैं तो हम left में superscript position में लिखे हैं एक natural number n बड़ा सा capital c और right hand side subscript position में लिखे हैं r और इसको पढ़ेंगे ncr और ncr का मतलब क्या लिखे हैं ncr का मतलब numerator में है n factorial denominator में r factorial गुने n-r factorial अभी n-r भी एक natural number है r भी natural number n भी natural number और negative number नहीं होना चाहिए यह क्योंकि factorial जो हम लोग define किये हैं सिर्फ natural number के लिए minus 2 factorial we have not defined any such thing 2 factorial 3 factorial natural numbers का factorial तो यह भी natural number होना चाहिए यानि हमारे definition के नुसार यहां जो r नाम का quantity है वो n से छोटा होना चाहिए n should be greater than r नहीं तो यह meaningless लाग हम अगर लिखते हैं 7C3 तो हम mean कर रहे होंगे 7 factorial we know what this is divided by 3 factorial we know what this is multiplied by 7 minus 3 4 factorial यह हम mean कर रहे होंगे इसका value नो निकाल सकते है 7 factorial को लिख दे अब 4 factorial को तो कुछ cancel out हो करके numerator में बचेगा 7 into 6 into 5 into बागी वाला 4 factorial से cancel out कर जाएगा आ denominator में बचेगा 3 factorial यानी 1 into 2 into 3 या 3 into 2 into 1 लिख सकते इसको ठीक से देखिए अगर हम 17C4 का value पूछे कितना होगा दूपर में 17 factorial divided by 4 factorial गुने 17 minus 4 13 factorial 17 factorial को calculate करने का घरुवत नहीं है क्योंकि तो बहुत सारा numbers कर जाएगा क्या बचेगा 17 into 16 into 15 into 14 बस आगे वाला सब को हम collectively इतना लिख सकते हैं और काट सकते हैं आ नीचे में 1 into 2 into 3 into 4 कुछ important बात आप को हम दिखाने जा रहे हैं यह definition है NCR का पर जब हम NCR का values कभी calculate करना हो और any particular N and any particular R तो calculate करते बखर यहां 17C 4 था तो denominator में 1 into 2 into 3 into 4 यहां पे 3 था तो 1 into 2 into 3 आया on numerator में 3 term आया 3 था 7, 6, 5 3 term के बाद आप रोक दिए यहां पे 4 term के बाद रोक दिए 17, 16, 15, 14 बस आगे नहीं लिखे अगर हम लोग इस बात को realize कर गया अब अगर हम कहें कि 18C 5 का value बताईए तो नीचे में 1 into 2 into 3 into 4 into 5 लिख देंके original definition के अनुसार हम लोग इस लिखना अब जरूरी नहीं समझ रहे हैं क्योंकि हम समझ गहे हैं कि cancel out करेगा आयहां numerator में 18, 17, 16, 15, 14 5 कर्म लिखके रोक देंगे यह हम calculation purpose के लिए बताईए but for purpose of calculation अगर हम हम 17 लिखके लिखके 17C 1 17C 2 अगर हम 17C 1 17C 2 dot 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 17C 17 कॉमा तक लिख सकते हैं 17C 18 नहीं लिख सकते हैं जा सकते हैं और क्या 17C 17 तक जा सकते हैं कि नहीं उभी चेक कर लिए अगर 17C 17 लिखेंगे तो उसका मतलब होगा 17 factorial बटे 17 factorial जोने 17-17 0 factorial अब 0 के लिखेंग हम लोग किये तो अभी तक नहीं है factorial हम factorial को define किया आपको कह करके natural numbers के लिखेंगे अब 0 is not a natural number natural numbers के list में 1,2,3,4,5,6 वगर वगर 0 को हम लोगे include नहीं किये है in this set of natural numbers लेकिन हम लोग यहाँ पे 0 factorial को भी define कर रहे हैं हम लोग 0 factorial जब लिखेंगे तो आपको समझना है कि हम 1 लिखेंगे 1 factorial का value भी 1 है 2 factorial का value तो 2 into 1,2 है 3 factorial का value 3 into 2 into 1,6 है 0 factorial को हम लोग include कर रहे हैं अपने definition of factorial में अगर इस definition में 0 factorial डालिएगा तो 0 आ जाएगा यह definition है for all natural numbers और अलग से and 0 factorial को हम लोग अलग से define कर दे रहे हैं as 1 अब यह meaningful हो गया है और 17C 0 भी meaningful हो गया 17C minus 1 meaningless है 17C 18 भी meaningless है यानि उपर में अगर यहाँ N लिखा है तो यहाँ R का जो values होना चाहिए R can take any value between 0 to N और हम लोग को इन सब का values calculate करने आना चाहिए निकाल के दिखते हैं 17C 0 का 17 factorial बटे 0 factorial भुने 17 minus 0 factorial इसको हम लोग 1 choose कर लिए है by definition तो इसलिए यह 1 हो गया है Anything C 0 का value 1 होना ही है क्योंकि यह N factorial होगा denominator में 0 factorial और एक N factorial तो यह हमेशा 1 ही होगा 17C 1 का value होगा 17 factorial बटे 1 factorial गुने 17 minus 1 16 factorial यानि कि सिर्फ 17 बचेगा N C 1 का value हमेशा N होता है 15C 1 का value पूछें उत्तुरंत आप 15 बोलेंगे 17C 2 पूछेंगे तो 17 इंटु 16 दो ही टर्म लिखेंगे आ नीचे में 1 इंटु 2 का N C 2 का value N into N minus 1 दो टर्म divided by 2 factorial उपर में था न N factorial divided by 2 factorial गुले N minus 2 factorial इसको में expand करें N into N minus 1 into आगे वाला सब टर्म्स को हम collectively लिखे दें और जो कि cancel out रहे तो इतना बचेगा और N C 3 का value N into N minus 1 into 3 कर्म लिखेंगे क्योंकि हम जानते हैं कि cancel out कर जाएगा denominator से और denominator में 3 factorial अब यह थोड़ा simplified expression है N C R का इसका values calculate करते हैं अंक तक 17 C 17 का value 17 factorial बटे 17 factorial गुने 17 minus 17 0 factorial which is again 1 आज 17 C 16 का value उससे एक कहने वाला तर्म 17 factorial बटे 16 factorial गुने 17 minus 16 आज 17 C 1 का value जब calculate कर रहे थे तो 17 factorial बटे 1 factorial था गुने 17 minus 1 का factorial था जरा गौर से निखिये दुरों को 17 C 2 का value calculate कीजिए और 17 C 15 का value तो इसका value था 17 factorial by 2 factorial into 15 factorial इसका होगा 17 factorial बटे 15 factorial into 2 factorial बस केवल यानि एक बहुत सुदर एक result हम लोग observe कर लिए अभी N C R के बारे में हम लोग observe किये इसका value इसका value इसका value सेम होगा इसका value इसका value सेम होगा इसका और इसका सेम होगा यानि N C X और N C Y का value सेम होगा अगर X plus Y का value N के बराबर हो, 17C1 और 17C16 का value same होगा, अगर 16 और एक का sum 17 के बराबर हो, 17C2, 17C15, 17C3, 17C14, हम लोग जो values calculate करेंगा न, इसका value 1 आएगा, इसका 17 उससे बढ़ा आता है, इसका 17 into 16, बटे 2, 136, उधर से values 1, फिर 17, उससे बढ़ा होगा यह 136, फिर अगला उससे बढ़ा, इधर से values निकालते हैं, यह बढ़ता जाता है, फिर values घटने लगता है, एक particular बीच में कोई अस्थान होगा, जहाँ पे value जाके peak होगा, कौन अस्थान होगा, उसको देख ले पहले इस property को हम लोग जाएं, हमेशा के लिए सीचिए, ncx का value और ncy का value बराबर दो ही case में हो सकता है, या तो x बराबर हो y के, तब तो कोई बात ही नहीं है, अनिया आप 17c2 और 17c2 का value बराबर हो, या x प्लस y का value अगर 17 के बराबर हो, इन दो situations में value सेम आएगा, इस बात को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, इसी बात को, कि ncr, यहां r के बारे में हम जानते हैं, कि जहां n लिख रहे हैं, तो यहां r के अस्थान पे 0 से लेके n के बीच में कोई positive integer होगा, तो ncr का value और nc, n-r का value विश्चित रूप से बराबर होगा, देखिए दोनों का sum n के बराबर है, इसी बात को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, वो थाब same statements, written in two different manners, अभी हम आपको ncr का property, properties भेर सारा है, हम सारा नहीं अभी list बनाएंगे, कुछ का बनाएंगे, जो हमको अवशक्ता है इस chapter, इसको देखिए, कि greatest value कौन सा होगा, हम यह तो समझ गए, mirror image जैसा है, इसका value, उसका value, इसका value, इसका value, इसका value, same है, बढ़ता जाना है, यह तो समझ गए, कि ठीक बीचो बीच होगा, बीच कौन है, total कितना यहां terms है, 18 terms है, 17C1 से लेके 17 तक, यह 17 हो गया, एक 17C0, so there are in total 18 terms here, तो 18 का बीचो बीच तो हो नहीं सकता है, जैसे 5 term होता, a1, a2, a3, a4, a5, odd number of terms, तो बीचो बीच एक term होता, लेकिन even number of terms जब होगा, a1, a2, a3, a4, a5, a6, अब बीचो बीच हो नहीं सकता है, बीचो बीच दू हो सकता है, दो लोग को हम कह सकता है बीचो बीच, तो यहाँ कुल even number of terms है, तो असल में यहाँ पे दो term ऐसा है, जिसको हम बीचो बीच कहेंगे, अगर दोनों का value सेम है, 17 को दो से divide कर दीजिए, एक number आया 8.5, बस, अब इसका greatest integer value निकाल दीजिए, 8.5 का integral part 8 होता है, अब इसका जो बीचो बीच term है, there are two terms, एक 17C8 और 17C9, दोनो value बराबर होगा, 8 प्लस 9, 17 है, so there are two terms, जिनका value सेम होगा, 17C8 और 17C9, यही greatest value होगा, यह बोल दीजिए चाहें, यह बोल दीजिए दोनों बराबर है, यही अगर हम 16CR का values calculate कर रहे होते, starting from 16C0, 16C1, 16C2, dot, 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 16C14, 16C15, 16C16, अब यहाँ पे 17 hectare है, अब इसका एक बीचो बीच चल होगा, कौँ? बस सॉल्ला को दो से भाग दीजिए, इस case में दो से भीवाइट कीजिएगा, तो एक integer आजाएगा, this is the answer, यानि कि इसका जो greatest term होगा, वो 16C8, यानि कौँ बिला करके हम अगर इन सब को sum up करें, ncr का value equal to ncn-r के बराबर होगा, हम properties कुछ लिख रहे हैं, सारा नहीं लिखेंगे, वो binomial expansion chapter में हम लोग पकते हैं, एक, दूसरा लिख रहे हैं, the greatest value of ncr will be equal to, n अगर even number है, this is solar, तो बस n को 2 से divide कीजिए, और nc n by 2, r के जगा n by 2 डाल दिजिए, अगर n even है कभी न divide होगा, 2 से और एक integer आएगा, और अगर n odd है, तो there are two terms, n by 2 निकालके उसका integral part लेवीजिए, और nc, integral part of n by 2, plus 1, dota, both will be equal, if n is odd, हम चाहें जैसे भी लिख्यों हों इस बात को, बात समझना जरूरी है, हम जैसे ही कुछेंगे 15cr का greatest value बता दिए, R के जगर क्या डालें, ताकि इसका value greatest है, एक function के रूप में treat कीजए, एक function जिसमें R के अस्थान पर, R is the variable, R can take only value 0, 1, 2, 3, dot, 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 50, इतने values के लिए हम इस function को define किये, पताहिए इसका greatest है, आपको values डाल डालके नहीं अब मिकालना है, हम लोग समझ गये हैं, कि 15 को 2 से divide करेंगे, 7.5i, तो इसका greatest value होगा 15C7, 15C8, दोनों पराबर होगा, दोनों में से को एक ही जबाब देते हैं, और ही अगर हम 20CR का greatest value पूछें, amongst all the values, 20C0, 20C1, 20C20, the greatest value is 20C10, बस भाग देनों था, 20 को 2 से, एक और बात, उसको हम लग अभी प्रोप नहीं करेंगे, अगर हम इन सब को कहें कि add कर दिए, 17C0 से शुरू करके, और 17C17 तक, सभी terms को add करके बता दीजी कितना होगा, यह हम लोग binomial expansion परते वकर सावित कर पाएंगे, इसका value 2 to the power 17 के बराबर आता है, actually अगर हम calculate करें इसका value 1, इसका 17, इसका 17 into 16 बटे 2 factorial, plus 17 into 16 into 15 बटे 3 factorial जिसको 6 लिख सकते हैं, plus dot dot dot, 17C8 तक लिखना है, इसी को दूब ना कर देना है, क्योंकि उसके बाद वाला terms सेम आ जाए, इसका value कितना हैगा sum up करने पर, हम लोग इस बाद को prove करेंगे, binomial expansion में, अभी हम लोग रटेंगे इस बाद को, यानि कि कभी ऐसा कोई पूछे, nC0 plus nC1 plus nC2, nCr का जितना possible expressions संभव है, n plus 1 expressions संभव है, r के जगा 0 से लेके n कर, सब को हम जोड़ दें, nCn तक, तो यह कितना के बराबर आएगा, यह हम इसको sum shape में ऐसे लिखें, sigma nCr, r varies from 0 to n, हम उसी series को sum shape में हम लोग ऐसे लिखते हैं, series का एक term खाली लिखे देते हैं, सारा term नहीं लिखते हैं, इसको हम लोग general term बोल दें, और उसमें जो variable है, उसका values कितना से कितना के बीच में बारी करना है, वो limits लिखते हैं, तो इसका value हम लोग अभी सिर्फ रट रहे हैं without proving 2 raise to the power of f, मतला हम expect करेंगे कि 5c0 plus 5c1 plus 5c2 plus 5c3 plus 5c5 तक का sum, पूछें कि कितना होगा, तो आपको यह formula रटा हुआ हो और आप जट से बोलेंगे 2 raise to the power 5, यानि कि 32, अगर हम पूछें कि इसका value बताईए, 5c1 से लेके 5c5 तक, तो 32 में से एक घटा देते हैं, 5c0 का value जो कि 1 है, यानि तब answer 31 लिख देंगे, यह हम expect करेंगे आप से जब सवाल बनाते वकत आवशकता होगा, Let's get back to permutations and combinations, दो ही rule है हम लोग समझ चुके हैं, जब भी कहेंगे जोड के बता दीजिए, कितना तरीका है मेरे पास, कोई एक काम करने का, हम या तो add करके बताएंगे, विधिन तरीकाओं को add कर देंगे, या हम गुना करेंगे, एक situation है, जिसमें की दो लोग हैं, और उनको दो कुरसी हैं, उनको बाठाना है, कितने तरह से बठा सकते हैं, यहां समझ कीजिए, क्लास में ज़के लगा दें, दो लोग आने वाले उनको,مको seat करना है, जो हम A को यहां बाठा दें, बी को यहाँ, यह एक तरीका है उनको बाठाने का, और B को यहाँ बठा दे, A को वहाँ मेरे पास दो तरीका है इन लोगों को बठाने का इसको अब हम लोग अपने fundamental rule से सोचे इस अस्थान को भरने का मेरे पास कितना तरीका है एक-एक करके न भर रहे हैं आप पहले माल लीजे कि हम इस अस्थान पे किसी को बठा देंगे and उसके बाद हम दूसरे अस्थान पे किसी को बठाएंगे तो इस अस्थान पे बठाने का मेरे पास कितना तरीका है इस अस्थान को भरने का या तो हम इनको बोल दे कि आप बैट जाए या उनको बोलने कि आप बढ़ जाए इस अस्थान को भरने का मेरे पास दो तरीका है और इस अस्थान को भरने का अब उसके बाद दूसरे अस्थान को भरेंगे हम जो कुछ भी करना है न कोई काम करना है दो लोगों को बैठाना है इस काम को हम करेंगे one काम followed by another काम तो पहला यह काम है कि हम इस अस्थान को भरें, तो जब हम इस अस्थान को भरने का मेरे पास दो तरीका है, A या B में से कोई एक बठा सकते हैं, तो आड करके दो तरीका है, अब इस अस्थान को भरने का कितना तरीका मेरे पास है, अब इन में से कोई एक तो वहाँ बैठ तरीका है, so the total number of ways in which I can seek these two people is two times one, which may end बोलेखे हैं, answer is two, अगर हम इस सवाल को extend करें, कि A, B, C तीन लोग को बठाना है, तीन कुर्सी है, हम सारा लिख के भी दिखा देगे, कि कितना पहले गिंती करके दिखाते हैं आपको fundamental rules से, इस स्थान को भरने का मेरे पास कितना तरीका है, एक को बठाने के लिए बोल दी, बैठने के लिए या B को या C, यानि तीन तरीका से हम इस स्थान को भर सकते हैं, अब किसी एक को मान लिजे, बैठा दिये, अब इस स्थान को भरने का कितना तरीका है मेरे पास, तो जो remaining two हैं, उन में से किसी एक को भरने के लिए बोलेगे हैं, दो तरीका से, और अब इस स्थान को भरने का कितना तरीका है, अब एक बच्चा है, उसी को एक ही तरीका है, यानि answer होना चाहिए 3 into 2 into 1 यानि total 6 तरीका होना चाहिए लेट अस चेक चलिए हम इस अस्थान को A से भर दिये अब हम इन दोनों अस्थानों में B को यहां रख सकते हैं C को यहां या C को यहां B को यहां दो तरीका हो गया अगर हम A को यहां रखते हैं और B और C को इन दोनों अस्थानों पे अडजस्ट करते हैं तो मेरे पास दो तरीका था अगर हम इस अस्थान पे B को बैठाए होते तब बच्ता A और C उन दोनों को इन दोनों अस्थान पे अरेंज करने का तरीका दो था जो हम लोग पहले ही देखे थे arrangement, arrange करना, सर्याना तो हम पहले ही देखे थे, मान दोगे क्वेश्चन होता है, एक अस्थान, एक वेक्ती, कितने तरह से आप उसको सर्या सकते हैं वहां के, arrange कर से, एक ही तरह से, फिर हम लोग उसको बढ़ाये कि अगर दो अस्थान है, दो लोग को सर्याना है वहां, arrange करना, तो हम लोग बेखे कि, टू इंटू वन, जिसको हम टू फैक्टोरियल बोल रहे हैं, इतने तरीका से हम आपस में इन लोग को अदला बदली करके सजा सकते हैं, जब दो लोग थे, अब हम दिखना चाहते हैं कि जब तीन अस्थान, तीन लोग हैं, आप यहां नहीं यहां बैट जाएए, आप यहां बैट जाएए, आप यहां बैट जाएए, आप यहां बैट जाएए, आपस में अदला बदली कर रहे हैं इनके स्थाने को, कुल कितना तरह से हम अरेज कर सकते हैं, इन तीनों के बैटने के तरीके को, तो हम अभी देख रहे हैं कि जब तीन तो उदिये कि बैट जाएए, तो for that particular choice, अब हम B, C को अदला बदली कर सकते हैं, two factorial तरीकों से, यानि, दो choice हो गया, अगर हम B को यहां बोले होते हैं, बैट में, फिट जो, तो चुकि इस अस्थान को भरने का मेरे पास तीन तरीका था, A से, या B से, या C से, and for any one choice of a particular person, अब बाकी दोनों अस्थानों को भरने का मेरे पास two factorial तरीका था, so two factorial को तीन से गुना किये, अब तीन factorial तरीका हो गया, इसको extend कर दीजी, अगर चार लोग हो, A, B, C, D, चार अस्थान हो, जिन इनको बैठाना है, माने आप यू समझे हैं कि हम बठा दीए, आप इनको अदला बदली करके, इधर, आप इधर, आप इधर, कितना कुल तरीका से आप इनको हरेंज कर सकते हैं, तो इसको सोचना वैसे ही है, हम किसी एक स्थान से शुरू कर रहे हैं, हम एक्स्ट्रीम राइट से शुरू कर रहे हैं, कि इस अस्थान को भरने का मेरे पास कुल कितना विकल्प है, चार, चार में से कोई एक को वहां रख सकते, और किसी एक पर्टिकुलर च्वाइस को रख दिये, अब बाटी इस अस्थान को भरने का कितना तरीका मेरे पास है तीन लोग बचे हैं उनी में से किसी एक को दिस या दिस या दिस तीन तरीका और अब जब किसी एक को यहां रख देते हैं तो अब इस अस्थान को भरने का मेरे पास कितना तरीका हो दो और यहाँ एक पूर इंटु थ्री इंटु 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 वन यानि इस बात पूर फैक्टोरियल तरीका से हम इनको mutually एक अस्थान से दूसरा दूसरा से तीसरा उठा के अदला बदली करके सर्यानी का तरीका मेरे पास है पूर फैक्टोरियल इस बात को हम लोग एक फॉर्मुला के रूप में लिख लेंगे arrangement बोलते हैं हम लोग arrangement अभी सीखे हैं कि अगर n अबजेक्ट्स हो और n प्लेसे में रखा है यह सब अबजेक्ट्स अभी कहीं रख दे रहे हैं a1, a2, a3, aN यह एक तरीका है उनको इन अस्थानों पे सजाने का अगर कभी हमको आवशक्ता होगा कि इनको आपस में mutually यहां से वहां वहां से यहां बठा के हम अगर different different arrangements create करना चाहें तो कुल कितना number of arrangements हम create कर सकते हैं तो the answer is N factorial mutual अदला बदली कितना तरीकों से हम लोग कर सकते हैं जैसे हम अगर आपको एक bookshelf पे जाके कहें चार किताब दें आपको B1, B2, B3 and B4 और आपको हम task दें library में दी जाके उन किताबों को bookshelf पे रखाएं आपको हम कोई condition नहीं दिये हैं कि कैसे रखना है आपको जैसे मन रखती हैं यहाँ चार अस्थान बना है उन खाली किताबों का बाकी सब भरा हुआ है सब अस्थान भरा हुआ है यह चार अस्थान है, dash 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 इन ही मिले जाकर के चार किताब को जाकर आपको सजा देना है तो किकनला तरह से आप उन किताबों को सजा सकते हैं अब हम लोग बार बार उस तारह के dash dash इस dash को भरने का मेरे पास चार मिंदलित नहींसे कोई एक कहा रख सकते था या B2, या B3, या B4, उस अस्थान को किसी एक से अगर भर दिये, तो अब दूसरे वाले अस्थान को भरने का मेरे पास तीन लिकल को बचता है, फिर दो और फिर एक, यानि कि हम बार बार ये काम नहीं करेंगे, हम लोग कहेंगे कुल, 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 पैक्टोरियल तरीका से हम इनको mutually arrange कर सकते हैं, यानि 4 into 3 into 2, 24 ways है, आप लिखने की लिक हैं, तो लिख भी सकते हैं, B1 को यहां रख दिए, B2 को यहां रख दिजिए, आप B3 को यहां, B4 को यहां, एक choice, B1, B2 को छोड़ दिजिए, B3, B4 को अदला बंदी कर दिए, अब B1 को ही छोड़िए, आप B2 क B4 को दो तरीका से, B1, B3, B2, B4, B1, B3, B4, B2, इस तरह से सारा विकल्प systematically यह चाहें, तो लिख सकते हैं, कितना तरह से हम arrange कर सकते हैं, पर question तो यह है नहीं, कि write down all the possible arrangements, count the total number of arrangements, तो हम लोग पहले से सीख के, समझ के, फर्मुला बना-बना के, आप रहें, end factorial, अगर यहां पर जो objects है, वो identical objects होता तो, यह distinct objects के लिए हम लोग formula बना हैं, distinct, हमने सब अलग, अगर मान लीजे कि हम identical objects दे दे, तीन identical red color balls, identical, इनको dash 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 तीन स्थान में रख दिये, बताईए कितना तरह से आप सजया सकते हैं, आप इस bond को उठा के वहां रख दिये और इसको यहां, तो इससे कोई नया तरीका होगा, उपन ही नहीं होगा, because the three balls are identical, यानि इन तीन identical बस्तुओं को आपस में अगला मगली करके, यह जवाब नहीं होगा, कि कुल factorial three six ways से हम सजा सकते हैं, यह नहीं होगा, होगा, सिर्फ एक ही तरीका है मेरे पास सजाने का, बस ही आप इसको उठा के यहां रखने से कोई नया तरीका नहीं हो, create कर रही है, so if the objects are alike, हम पूछे कि what are the number of arrangements, only one, कहीं रख दिए अगर हम 5 objects दे दे, distinct, जब तक बोला नहीं जाए कि they are identical, आप मान के चलेंगे distinct, अलग-अलग, सब भिन है, हम 3 ही अस्थान कहें कि अब यह को जाकर सजागा हैं, 5 object देगे और 3 ही अस्थान में कहेंगे कि जाकर सजाएगे, अब आपके पास, पहला एक समस्या है कि हम इस 5 में से की इस 3 को यहां बठाएं, क्योंकि ने 5 को नहीं बठा सकें, तो पहले तो आपको यह सीखना होगा कि इन में से हम तीन को कहें कि चुनिये How do we choose three objects from a set of eye objects उसको हम लोग selection बोलते हैं या combination भी बोलते हैं चुनने को प्रड़िया को जैसे हम कहते हैं कि इन में से एक चुनिये कितना तरह से आप चुन सकते हैं तो आपके पास answer very simple है कि या तो आप इसको चुनेंगे एक choice या उसको चुनेंगे इसी तरह से कुल लिखियेगा तो there are five possible choices लेकिन अगर हम कहें कि इन में से कोई दो को चुनिये अब ज़र बेखी तो कितना choice हो गया B1, B2 is one choice B1, B3 is another B1, B4 B1, B5 अभी और है B2, B3 B2, B4 B2, B5 सब लिख सकते हैं हम सारा choices तो कितना choice है मेरे पास इन पांच में से जो वस्तु चुनने का कितना तरीका है सब डिफरेंट डिफरेंट सिटुएशन है जिसके लिए पहले से नो त्यारी कर रहे हैं वो था कि पांच वस्तु हैं पांच अस्थान हैं आपस में इनको हम अस्थान बदल बदल के कुल कितना तरह का arrangements create कर से तो the answer was five factorial अब दूसरा सवाल है पांच shirt है आईड में से हम दो चुनिये कोई दो How many choices you can make तो जिरा देखते हैं कितना choice हम इस सवाल को बनाने के लिए एक तरीका सोच रहे है इस बना लेते हैं और इस पहला अस्थान को भरने का मेरे पास पांच तरीका है V1 से V5 के बीच में कोई एक shirt चुन सकते हैं पांच तरीका से चुन सकते हैं एंड उसके बाद दूसरा shirt अब बचा हुआ चार में से कोई एक चुन सकते हैं यानि अंसर 5 x 4 20 से हम shirt के चुन सकते हैं पर इसमें कुछ गरगड़ी हो गया है गरगड़ी यह है कि V1 V2 यहां पे V1 रख दीजिये मान दीजिये कि पहला shirt कोई विज्यात्री चुना V1 दूसरा चुना V2 V1, V3 V1, V4 V1, V5 यह choices लिख दीए अगर कोई V1 चुनता है as first shirt and second shirt इन में से कोई एक तो चार तरीका हो गया चार च्वाइस अगर वह पहला shirt चुना होता V2 अगर दूसरा चुना होता V2, V1, V2, V3 V2, V4, V2, V5 इचार और यही कह हम किये हैं पहला shirt चुनने का मेरे पास पाँच तरीका है and दूसरा चार for every choice of one shirt, I have four choices and इस अस्थान पे 5 choices है तो 5 चुनते चार, 20 choices पर देखिए क्या गलती हुआ है यहां देखिए V1, V2 एक choice है और एक V2, V1 बी लिखा है पहला V2 दूसरा V1 जब सजाना हो अस्थान पे बैठाना हो तो यहां बैठाना और यहां बैठाना दो different गीमती किया जाएगा बैठाना है कि हम एक को यहां बैठा दिये दूसरे को यहां लेकिन जब चुनने का बात आएगा दो शट चुन लिजे हम पहले इवाला उठाए बाद में इवाला उठाए कि पहले V2 उठाए अब तब V1 उठाए इन दोनों को से मानना है चुनना और सरीयाना में बहुत अबदर है दो चुन लिजे हम V1 और V2 चुन लिए ऐसे बो यह चाहे V2 और V1 चुन लिए एक ही बात तो हर चुईस दो दो बार काउंट हो गया यानि इसको दो से लिवाइड करना था तब जाकर के correct answer आता यानि total 10 choice आपके पास है अगर हम कहते की 3 shirt चुनिये तो आप अगर dash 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 मना के इस अस्थान पर पहला choice 5 विकल्प है आपके पास और दूसरा choice के लिए 4 विकल्प है और तीसरे shirt के चुनने के लिए 3 विकल्प बजेगा तो आप जबाब लिख देंगे 5 इंटो 4 इंटो 3 ये गलप हो जाएगा ये सरियाने के लिए ठीक है अगर हम आपसे कहे होते कि ये 5 लोग हैं और यहां सामने 3 कुरसी लगा दें आप कहते कि इन 5 लोगों को बठाईए 3 तीन कुरसी के मतलब इन में से 3 नी को बठाईए अगर हम कहते कि 2 लोग को बठाईए तो आप सोचे कि हम 3 लोगों को बठाते हैं तो वो दो तरीका से कर सकते थे B1 को यहां, B2 को यहां B2 को यहां, B1 को यहां इसको दो गिना जाएगा अर्रेंजमेंट के केस में इस arrangement और इस arrangement को दो गिना जाएगा लेकिन चुनने के लिए दोलों को एक ही गिना जाएगा तो पहले तीन लोग को चुनिए अब फिर आपस में उनको अदला बदली करके तीन factorial तरीका से आब B1, B2, B3 is one choice लेकिन जब बैठाने का बात होगा इसको 3 factorial से गुना करना होगा for every choice of 3 people आप इतना तरह से उनको arrange कर सकते हैं, कुछ सीपर हम सिर्फ choice पूच रहे हैं, कितना choice हैं the total number of choices इतना है उसको अगर हम x कह लें and for each choice आप उनको 3 factorial करीका से arrange कर सकते हैं this into this ये answer है 5 into 4 into 3 to answer आप ला रहे हैं जैसे यहां पर 5 into 4 किये तो वो total number of चुनना दो लोग को सर्याना का खुल तरीका था 5 into 4 B1 B2 को चुने सर्याने का 2 factorial तरीका अगर B1 B3 को चुने सर्याने का 2 factorial तरीका और every choice को हम total choices को X कहें और हर choice को 2 से multiply करना है ताम जाके जो answer आएगा वो है ये 5 into 4 तो X का जो value आया वो इतना से divide होगा तो अगर हम सिर्फ आपसे कहें कि पांच पल रख दे हैं पांच पल रख दे हैं और 5 different kinds हैं हमारे टेबल में fruit बहुल पे में there are 5 different fruits 5 different fruits mango है, guava है, banana है, grapes है और प्रोमेगने पी है आपको इन 5 choices में से कोई 2 पन उठाना है तो कितना choice आपके पास है, cool कितने तरीका से आप चुन सकते हैं जैसे आप mango और guava, एक mango एक guava चुन सकते हैं अब उसको ऐसे नहीं बूलेगा एक mango एक guava चुन सकते हैं एक तरीका एक guava एक mango चुन सकते हैं दो तरीका नहीं चुनने का जब बात होगा अगर हम कहें कि एक table पे सजाना है आतब mango यहां चुने और guava यहां रखे या guava को यहां रख दी और mango को यहां तो दो माना जाए आपको सिर्फ यहां पे select करने बोल रहे है there are three terms selection arrangement एक तीसरा है selection प्लस arrangement माने चुनिये भी और उसके बाद उनको सजाईये भी जैसे पांच लोग है और तीन ही कुरसी है उनको बैठाना है तो पहले आपको इन पांच में से कोई तीन लोग को चुनना होगा तो चुनने का कितना विकल्प है मेरे पांच चुनने के बाद अब तरीका है और कभी किसी सवाल में कहें कि दोनों कीजिये यानि चुनिये बठाईये आप बताईये कि कितना कुल तरीका से वह असाल है वह अलड़ी हम लोग जान चुके है पांच गुने चार गुने तीन यह जो आंसर है इट इंक्लूज बोथ सेलेक्शन फॉलोड बाई अरेंजिमेंट लेकिन अगर हम सिर्च सेलेक्शन वाला पूछना चाहते हैं कितना तो वो 5C3 होगा असरियाने का तरीका for any choice इतना तरीका है चुने का इनों उसे कोई एक तरीका लिये तो उनको आपस में कितना तरीका से सरिया सकते हैं त्री फैक्टोरियल से यह दोनों को दुना कीजिएगा तो यह आंसर के बराबर होगा तो selection की लिए जो formula हमेरे पास है वो है NCR, number of ways you can select, selection or combination दोनों से मतलब है इसलिए C stands for combination, how many combinations can be formed of R objects from N objects और arrangement का formula है factorial, तो जितना भी वस्तु को आप अरिज करना चाहते हैं और selection followed by arrangement, selection followed by arrangement, चुनिये और बठाये, इसको permute करना बोटे, permutation permute करने जब बोलेंगे देखिए, पांच लोग है, V1, V2, V3, V4, V5 और तीन अस्थान के उनको बैठाना है तो हम पूछेंगे in how many ways can these five people be permuted in these three places यानि हम नीम कर रहे हैं कि आपको उन पांच में से तीन लोग को चुनना है और उनको यहां पे आपस में अगला बंदी करके अस्थान को सर्याना लिए बताईए कुल कितना तरह से कर सकते हैं, छोटा नंबर ले लेते हैं, दो अस्थान, तो हम सारा विकल्प लिखते हैं आपके पर V1, V2 is one choice, V1, V3 इधर में नंबर फोग छोटा कर लेते हैं, V1, V3 is another choice अभी choice लिख रहे हैं, select करने का सारा विकल्प, जो कि हमको लिखना नहीं है actually, खाले सीधे बता देना है, कि कितना आएगा इस सारा choices जोगे उसको इकठ्छा करके एक सेक्ट में लिख रहे हैं, V1, V2, V1, V3, V1, V4, V2, V1 नहीं लिख रहे हैं वह already twice में गिंती हो गया, अरेजमेंट का बात होगा तो V1, V2 और V2, V1 को अलग बानाएगा तो अब V2, V3 लिख दे रहे हैं, V2, V4 लिख दे रहे हैं अब V3, V1 नहीं लिख रहे हैं, V3, V2 भी नहीं लिख रहे हैं, V3, V4 लिख रहे हैं और यह कुल कितना होगा, बिना लिखे हम बता सकते हैं, अगर हम लोग को यह formula समझ में आ जाए कि चार में से दो चुनने का कितना तरीका है मेरे पास यह answer is 4C2, चार में से दो चुनने का तरीका 4C2 और इसका value कितना होगा, 4 into 3, दो ही term उपर में लिखें divided by 2 factorial, definition के नुशार 4 factorial by 2 factorial into 4 minus 2 factorial लेकिन हुश्यारी के नुशार, उपर में दो टर्म लिखेंगे NC2 का मतलब N into N minus 1 दो टर्म बते 2, NC3 का मतलब N into N minus 1 into N minus 2 in बते 3 factorial and so on and so forth, बते 2 which is 6, यहां पे 6 होना चाहिए, अगर 6 नहीं है तो कुछ गल्टी हो गया है उपसे, कितना choice आपके पास है इसको combination भूखते है या selection या choice and for any choice you have 2 factorial ways in which you can arrange them in these 2 places, V1, V2 और अब V2, V1 को अलग जुना है, तो अगर हम पूछे होते हैं सिर्फ selection answer इतना, सिर्फ arrangement हम दो लोग चूल के दे देते हैं इनको आपस में कितना तरीका से हम arrange कर सके हैं, तो answer सिफ इतना और तब इसका answer कितना होगा, अगर N objects में से R objects को permute करना है अबने R ही अस्थान है, objects N है, जाला, तो पहने चुनिये, NCR तरीका से आप चुन सकते हैं अब फिर सरियाए, R objects को चुन लिए, तो R factorial तरीका से उनको सरियाए, चुनिये, सरियाए सरियाने का formula यहाँ है, कि अगर N वस्थान को सरियाना है, N, अभी R ही है, तो R वस्थान को सरियाना है, तो इतना तरीका से, और ये NCR का definition होता है इसको R factorial से गुना कर दीजेगा, तो ये कट जाएगा, अस्थान बचेगा, इतना इसको हम लोग गोगते है, NPR, N factorial, इसी के लिए एक symbol बना दिया NPR, so there are three symbols now, N factorial, NCR and NPR, which is nothing but NCR multiplied by R factorial, इसी को multiply कर रहे है, तो जो बचता है, it is N factorial बटे N नामस, अच्छा ये सब चीचीज हम लोग कर रहे हैं न, यहां हम मान लिये हैं, कि जो objects हम बोल रहे हैं N, जिसमें से हम चुनने बोल रहे हैं, या चुन के सजाने के लिए बोल रहे हैं, यह सब distinct objects के लिए हम लोग पढ़ाय कर रहे हैं, अगर identical objects हो, 4 object है, 4 में से 2 चुनना है, कितना तरह से हम चुन सकते हैं, the answer is 4C2, 6 करीका से हम चुन सकते हैं, object 1, object 2, object 3, object 4, choose 2, जो मन चुनने जिए, O1, O2 चुन सकते हैं, आप O1, O3, O2, O3, O2, O2 और या O3, O3, O2, आप कहें कि इसमें से 2 चुनने हो, तो कितना तरह से आप चुन सकते हैं, एक ही तरीका यह उठाई, यह उठाई, यह उठाई, यह उठाई, इसमें हम अगर कहें कि 4 में से 1 चुनिये, तो कितना तरह से आप चुन सकते हैं, 4C1, which is 4, चार तरीका है, यह तो यह चुन लिजे, यह चुन लिजे, यह चुन लिजे, इसमें कहें कि एक चुनी है कितना तरीका, आंसर is 1, अगर इसमें कहें कि 3 चुन लिजे, 4C3, 410203, 410204, 410304, 0204, जितना कितना चुएस है, 4C3, चार मैं से तीन चुनने कह तरीका, इसमें कह तरीका है, तो 4C3 का वैलू पुछिएगा, तो इसमें सेमें से 17C2, आप तब सतरह हैं इन्टी सॉनना बटेक्ट लिजे, तो 4C3 का वैलू इसमें से 4C1, जिचिस पूर यानि कि इसमें से 3 वस्तों चुनने के लिए कहें, 4 मैं से 3, तो इसमें 1, 4 मैं से 3 चुनिये, कितने तरीका से चुन सकते हैं, यह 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 अईइंटिकल आप्जेट्स के केस में, यह सर्फ फॉर्मूला नहीं है, because it is so simple, एक यह तरीके, distinkt objects जोगे एक यहंब्रोग भूगे अससर ऑ्बजा बना रहें 4 में से 4 चुलना है कितना तरीका से चुल सकते हैं 4C4 which is 4C0 which is 1 4 में से 4 चुलना है कितना तरीका है ₱ईक तरीके allow or 2 चार में से 1 qi螺 हूँ नहीं चुलना है कितना तरीका से हम चुल सकते हैं यह नहीं है, एक क्या है, को यह नहीं चुन है, 4C0, which is 1, so just checking the formula, कि हमारा जो NCR formula है, यह formula, समी situation के लिए correct concept देना चाहिए, identical objects के लिए, case के लिए, एक चुनने का तरीका, दो चुनने का तरीका, तीन चुनने का तरीका, चार चुनने का तरीका, सब का अंसर वन ही है, question पूछ रहे है, there are four distinct objects, अभी सर्याने पे नहीं पूछ रहे है कुछ चुनने पे, बस दो ही चीजी है, chapter खतम हो जाता है, आप अगर चुनना सीख गए, और सर्याना सीख गए, तो permutation तो बस दोनों का गुना है, nothing special, you should know how to arrange, and you should know how to select, select, arrange, and then you will know how to permute. तो बताईए कि इन चार वस्तूों में से, दो या दो से अधिक है, चुनने का कितना तरिका है, उन्हें आपको उचार वस्तू रख भी इसा आपको बोल भी एही बात, हिंदी में भी, अंग्रेजी में भी, find the number of ways of selecting two or more than two things, from four things, मतलब क्या समझना चाटो, चार में से आप दो चुन सकते हैं, या या फूर में से टू, या चार में से तीन चुन सकते हैं, दो या दो से अधिक, आप one or two उठा सकते थे, या आप one or three or four उठा सकते थे, का चुकी हम अगर बोले होते दो ही उठाना है, तब one or two उठा सकते थे या one or three, or one or four, or two-three, or two or four or three, or Giang कहरहें कि दो से अधिक उठा सकते हैं, तो आप three उठा सकते हैं या जतना तरीका है, उसम इतना तरीका है, यह आप चार भी उठा सकते हैं, तो चार उठाने का जो तरीका है इतना, हम या कूछे हैं, तो अब इस समाल के जवाब होगा, उतना प्लस, उतना प्लस, उतना जवाब देंगे, you add them, all the choices, not multiply, add. अगर हम कहते हैं कि अगरा ओबजेक्ट देते है, को भाब के प्लस, और टू और 15 कामा करें, question, आप इसमें से 7 बर आजगत से कम नहीं चुना है, लेकिन 9 से अधिक नहीं चुना है, यानि आप 7 बर न आजगत चुना है, या 8 चुन सकते हैं, या 9 चुन सकते हैं, बस उससे अ साथ से कम नहीं, at least seven and at most nine, objects आप चुन सकते हैं, बताइए कुल कितना विकल्प है आपके पास, in how many ways can you produce it, तो पहले सोचिए साथ object चुनने का कितना विकल्प है आपके पास, the total number of ways equal to, the required number of ways equal to, ऐसे लिखते हैं, पंदरा में से साथ चुनने का इतना तरीका है, या, बोल रही या, लिख रहे हैं, प्लस, पंदरा में से आठ, या पंदरा में से नो, यही आंसर होगे, add करते हैं, अगर सिर्फ दोसते कि इसमें से साथ वस्त चुनने का कितना तरीका है पंदरा सिर्फ आठ, चार वस्तु दे दिये, question, आप इसमें से कम से कम एक वस्तु चुनना है, बताएगे कितना तरीका से चुन सकते हैं, कम से कम एक वस्तु मतलब, एक या दो, या ती, या चार, जीरो नहीं चुनने, या नहीं चुनने, या नहीं चुने, या नहीं चु तो चार में से टो खाना है, हम restriction दिये हैं, कम से कब एक तो चुनना है, यानि उस में से एक चुन सकते हैं, आप या तीन या चारो फ़ल में से एक चुन सकते हैं, एक कू नहीं चुने, कू नहीं अलाओगा, तब आंसर क्या होगा, तब A is sum 4C1 plus 4C2 plus 4C3 plus 4C4, जवाम देंगे, और इसका आंसर हम बता सकते हैं, चुकि हमको 4C0 से लेकर के 4C4 तक का जो sum है, वो बता है 2 to the power 4 होगा, वो अब यहाँ पर काम देगा, और minus 4C0 का value 1 होता है, यानि कि पंगरह तरीका से आप जोड़ सकते है दिस प्लस दिस प्लस दिस प्लस दिस उपंदरह आना चाहिए, 6, 4, 10, 4, 14, उपंदरह अगर हम कहते कि, 4, 5 में से, कोई restriction नहीं है, जो चुनना है चुना, नहीं 1 है, मत नहीं चुना, यानि 0 और more, अभी था ना, 1 और more, कम से कम है, अब 0 और more कर देते हैं, तो 4C0 भी इधर नहीं चुनने का एक तरीका है, एको नहीं चुनने का एक तरीका है, बाकी सब जोड़के सुलना है, फॉर्मुला यही तीन ठो है, दो ही है, यह तो derived कह सकते हैं, बस इतने पर सब सवाल बनेगा, यह सवाल अगर हम इसमें बूचे होते हैं, तो identical objects के के से, there are four identical objects, question, आप इसमें दो या दो से अधिक चुन सकते हैं, या आप दो चुन सकते हैं, या तीन, या चार, दो कितने तरीका से चुन सकते हैं, वो मालू होना चाहिए, फिर, number of ways of choosing two, या number of ways of choosing three, या number of ways of choosing four, यह होगा मेरा required number of ways, यह पूचे हैं कि दो या दो से अधिक चुन सकते हैं, इस बात अगर distinct objects होता, तो 4C2 प्लस 4C3 प्लस 4C4 लिखते हैं, लेकिन identical objects हैं, एक बार में एक सवाल को लिखते हैं, इस में से दो बस्तू चुनने का मेरे पास कितना तरीका है, answer is one, यह आप ए चुनिये, चाहे उचुनिये, चाहे उचुनिये, चाहे उचुनिये, चाहे उचुनिये, सब को बराबर हैं, तो one पलस one पलस one, the answer is three, अगर कहे होते हम, कि zero और more, नहीं एक को मत चुनिये, यह सब चुन लिजिए, जो करना है किजिए, खुल कितना तरीका से हम चुन सकते हैं, यहां तो specified है न, कि n वस्तु में से r वस्तु चुनना हो, तो यह formula, अब यहां पे हम सब को add करने बुढ़ रहे हैं, दो तरीका, चुनने का तरीका, तीन चुनने का तरीका, जीरो और more, तो answer क्या होता है, पाँच answer होता है, जीरो के लिए एक तरीका मैंने को नहीं चुनी, एक चुनने का एक तरीका, दो चुनने का एक तरीका, तीन चुनने का एक तरीका, चार चुनने का एक तरीका, तो answer होता है पाँच, यानि हम इस डोनों बात को sum करें कभी ऐसा पूछें कि N objects distinct कलपना कीजिए N objects और कहते हैं कि उसमें 0 or more objects चुनने का कुल कितना तरीका है 0 or more यानि हम N C 0 N C 1 N C N का sum पूछ रहे हैं यार यह पर्टिकुलर नंबर है आप चुनने का तरीका तो देखिए एक चुनने का तरीका formula यूज किये, दो चुनने का तरीका formula यूज किये और यह answer to three power end होगा कभी है, बुछ दे, there are four distinct objects मताइए zero or more ways से हम object चुनना चाहते हैं कोई restriction नहीं यह नहीं कि दो ही चुनना है या तीन ही चुनना है या दो चुन सकते हो या तीन चुन सकते हो कोई नहीं, एक को बद चुनो सब चुनो, जो करना है तो answer is to three power end और अगर end objects identical हो और हम यही question पूछे end identical objects zero or more तो हर particular तरीका के लिए एक choice है, one plus one plus one plus n plus one तरीका आएगा यहां A, A, A तीन identical objects B, C D, E, E कुल तीन, तीन छो दो आठ object है आठ में से दो चुनना है अगर यह eight distinct objects होता न तो आसान था बहुत स्वा 8C2 answer अगर आठो का आठो वस्तु भिन होता तो दो चुनना बहुत असान था 8C2 लेकिन आठो भिन नहीं है अब मेरे पास बहुत सरा विकल्प दो वस्तु पहला विकल्प यह बोथ आउग्जेक्ट्स आर जो हम चुने different बोथ different या बोथ identical यह दो विकल्प है देखिए दोनों वस्तु सेम चुना जाए AA और EE बसे ही दो च्वाइस है So there are two choices AA को अगर चुन ले या EE चुन ले और दोनों different यह कितना च्वाइस है तो गिनिना कितना different यहाँ पे entities है A, B, C, D, E तो पाँच entity है इन पाँच में से कोई दो चुनेंगे आप तो 5, C, 2 अस्ते से चेक करेंगे मतलब कि आप सारा choices हम लिख सकते है A, B is one choice A, C is one A, D is one A, E is one B, C is one B, D is one D, E is one C, D, C, E D, E AA, EE All choices written here अब सबको आपको add करना है profile होताना है अब चुकि यहाँ और है and नहीं है and होता न तो दोनों गुना होता अब दोनों को आप add करेंगे and you get the answer 5C2 का value 5 into 4 बटे 2 factorial 10 हो गया 12 टोटल यहाँ 12 होना चाहिए अगर हम ऐसा पूछे चार बस्तु है O1, O2, O3, O4 आपको इसमें से heap बना हुआ है यहाँ heap पहाड जैसा यानि O1 भेड सा maybe heap of oranges heap of mangoes heap of banana, heap of grapes आपको दो उठाना है और आप repeat भी कर सकते हैं अब यह नया चाहिस पूछे you may choose O1, O1 you may choose O2, O2 O3, O3, O4 आप बताईए कितना choice है तो तोड़के सोचने इसको कि अगर हम दोनों पल distinct उठाएं अलग-अलग तो चार distinct फल में से दो distinct फल चुनने का तरीका है we have a formula for C2 और अगर कहें अब वो गिंती किजी यह identical कितना तरीका से उठा सकते हैं जैसे O1, O1 is one choice O2, O2 is another choice O3, O3 is another choice तो add कर दीजे दोनों को यह है दोनों की बीच में यह तो आप दोनों identical उठाएंगे यह दोनों distinct उठाएंगे तो दोनों को add कर दीजे and I get the answer for C2 plus O अगर हम A, A, A B, C, D E, E 8 objects है जिसमें 3 alike एक जैसा है दो alike है alike मतलब एक जैसा है और यह सब different है question जीरो और more चुनना है आप चाहे इन आठ में से एक भी न चुने आप चाहे एक ही चुने आप चाहे दो चुन सकते हैं आप चाहे तीन सारा cases consider करना है जैसे अभी हम लोग दो चुनने के लिए कितना तरीका है मेरे पास अभी calculate किये थे दो चुनने का तरीका था कि हम 5 distinct में से 2 distinct चुनने आप फिर या हम 2 A चुनने या हम 2 E चुनने आप सब को add करके हम answer दे दिए exactly 2 चुनने के तरीक है और exactly ways of selecting two objects 3 objects आगर हम ways of selecting three objects कहते की calculate किजिए उसे तरह से सुचते हैं पहले की 5 में से 3 distinct चुन लिए 5 हे ना distinct है A, B, C, D, E तो उसमें से कोई 3 चुन लिए A, B, C, A, B, D A, B, E बगर बहुत रहा प्लस अब अब 2 सेव और एक भिन चुनते हैं तो एक भिन चुनने का तरीका आपके पास है बने A, A को आप अगर चुन लिए तो बागी बचा 4 चार में से कोई एक चुन सकते हैं या अगर यहां आप चुन लेते इए अगर बागी बचा 4 उन्वे से कोई एक चुन सकते थी यानि 4C1 मुल्टिप्लाइड बाइ 2 या हम तीनो आइडेंटिकल चुनने तो वह एक ही तरीका है A, A, A की आंसर हो गया तीन चुनने का 4 चुनने का 5 चुनने का 6 चुनने का 7 चुनने का 8 चुनने का 1 चुनने का एको नहीं चुनने का सब निकाल के टोटल बता दी जिरो और मोर तो इसका सारा का सम कितना होगा तो उसके लिए इस सब नहीं लिखेंगे जैसे हम ABC तीन आपजेक्स में से कहें जिरो और मोर तो आप 3C0, 3C1, 3C2, 3C3 सब का वैलू कैलकुलेट कैलकुलेट करके और तब आंसर नहीं हम लोग पहले से इस बात को मौपिस कर लिए हैं और आंसर 8 बोग देंगे ऐसा इसमें भी देखी जिरो और मोर इस आंसर को हम दिख रहे हैं इसमें जो आइडेंटिकल सब है और जो डिस्टिंक्ट है अलग अलग सोचिए इसमें से जिरो और मोर चुलने का तरीका है और इसमें से जिरो और मोर चुलने का तरीका है 3, 2 है इनमें से जिरो और मोर चुलने का तरीका है 2 to the power 3 अब बस इन सब को मल्टिप्लाई कर दीजे, you get the answer और उसको समझने के लिए फिर वही करना है मल्टिप्लिकेशन के लिए आप अगर कोई भी एक पर्टिकुलर चॉइस कर भी करते हैं इन चार में से कोई एक चार विकल्ब क्या गया था या आप एकों नहीं चुने ए मे से या एक चुने दो या तिन, इनमें से कोई एक विकल्ब मालबीजी अभी एमे से एक नहीं चुमें आप e मेंसे भी एक नहीं चुमें तब इन तीनों मेंसे का आठ तरीका था आगं पुर्ण यह दोनों चुछास clerkGold Da portrait नुअब 노 Чू दे क से लजे daha दै collaborate लुग furnace ब्रुणτε कि मेंसे दैसा है आठ है, तीनों में से कोई एक नहीं चुने, एक खरीका एक, no choice, एक चुनते हैं, बी चुन लें, या सी या डी, ये fix कर लें, आचा, अगर हम बी और सी चुन लें, बी और डी चुन लें, ये fix है, बने हम A नहीं चुन रहें, E नहीं चुन रहें और B-C चुन लें, आप हैंना कि जो मन सुखेजे, B-C चुन लें, B-D चुन लें, या सी दी चुन लें, या हम तीनों चुन लिए, B-C-D, याणि अगर हम A नहीं चुने, E में से 1 भी नहीं चुने, तो मेरे पास 8 तरीका है, प्हूं क्यों?, एग अभी भी नहीं चुनें, बैं में से एक चुनिये, फिर यह आठ्थ है आप. अभी में चुने, बैं में से दो चुनिये, फिर आठ्थ है, यह हैं, गुणा को जस्टिफाई करना चाहरा हैं, क्यों गुणा कर रहे proud? इस choice में से कोई एक choice अभी कर रहे है, इसका कोई एक choice fix कर दीजे तो 8 choice है, इसको fix रखी अभी इसका दूसरा choice दीजे फिर 8, इसका तीसरा इसमें चुकि तीन choice है, और फिर इसका choice बदद दीजे, यहां 4 choice है, इसलिए 4 गोने 3 गोने 2 क्यों, इतना सारा तरीका है, अगर object हम ज O1 कुछ identical है, कुछ P number identical है, P identical O1, कुछ O5, O5, O5 है, यह क्यों है, identical numbers, बन 3, 4, 5, जितना भी है, और यहां पर R distinct ही, तो बताइए, अगर हम ऐसा पूछे कि number of ways of choosing 0 or more, 0 or more, P plus 1 into Q plus 1 into 2 to the power R, यह answer, दुनों को multiply खाले किया गया है, देखिए, इस formula और इस formula को बुणा करते हैं, यह arrangement को देखिए, हम arrangement का एक सवाल पूछ रहे हैं, कि यहां पर 4 लोग हैं, B1, B2, B3, B4, इनको सर्या लिए, आ तो हम लोग जानते हैं, पूर फैक्टोरियल तरीका से इनको सजा सकते हैं, इनको अलग कल्पना कर लिए, सब अभी अलग आप लोग बैठिये, किनारे खड़ा होगे, हम बैठने के लिए बोलेंगे, तब बैठीगा कुछ से, अब इस अस्थान को आप कितने तरीका से भर सकते हैं, चार इसको ती तरीका एक, कि हम समझ गये हैं कि यह जो सवाल है, इट इंवाल्ज सेलेक्शन, फॉलोड बाई अरिजमेंट, तो छे में से हम चार लोग को चुन लिए, इनको हर एक च्वाइस के लिए मेरे पास इतना सारा तरीका है, तो चुने, एंड सरी आए, आंसर हो गया, या, इसी स यह हम इसको ऐसे अप्रोच करेंगे, कि इस स्थांग को भरने का तरीका छे, पाँ, चार, तीन, आंसर 6 x 5 x 4 x 3 को ही लिखा हुआ है, हम अकसर इस प्रकिया को इस्तवाल करेंगे, इसलिए get used to this, this involves, this answer includes selection plus arrangement, यह नंबर इससे बड़ा है, इससे बड़ा है यह नंबर, greater, इत इतना बड़ा है, इतना गुणा, गुणा करने पर यह आता है, this is 64, NPR is always greater than NCR, क्योंकि इसी को multiply करते हैं आप R factorial से, तब जाके मेंता है NPR, तो चार लोग को चार अस्थां सजाना है, answer, 4 factorial, लेकिन कल्पना कीजिए कि इसमें दो identical लोग होता है, बीवन बुक्स है, एक algebra का किताब है मेरा, एक calculus का, तो दो coordinate geometry का, आपको बुक्राइप पे जाके सजाना है, तो जो coordinate geometry का जो किताब है, उनको आप अगला बदली करके भी रखते हैं, तो उसको अलग नहीं माना जाएगा, new arrangement नहीं माना जाएगा, identical बस्ते को, हम लोग तो, actually मैं इनको यहाँ प होगा कोई, तो उनके mutual arrangement के कारण कोई नया arrangement नहीं कुत्पन होगा, तो कितना answer होगा, अब आप आप अंसर लिएगा न, कि इन चार बस्तों को हम four factorial तरीका से सजा सकते हैं, तो answer गलत होगया, कोई एक particular choice हम कर दिये, B1, B2, B2, B4, ऐसा बहुत सर है arrangement, अब इस समय अगर हम B2, B2 को अपस में अदला बदली कर दिये, यानि two factorial तरीका से, तो उसको एक मानना है, यानि अभी हम उठा के इसको यहां रखने, इसको यहां तो उसको एक मानना है, B1, B2, अगर कोई यहां प अधला बदली कर दे, उसको भी एक मानना है, यही distinct होता ना, हम कहना यह चाहरा है कि इस particular arrangement, हम लोग अभी चो गिंती किये न, four factorial, इसमें एक arrangement यह वला आ गया, और एक उठा के अधला बदली कर दिये, उभी गिंती हो गया, यानि हर दो दो पार गिना गया है arrangement, यानि इसको divide करना होगा आपको two factorials से, जो कुल दोनों के mutual arrangement के कारद axis counting हो गया है, इतना अभी में, अगर मान लिजे कि तीन वस्तु होता identical, पांच वस्तु है, इनको arrange करना है, पांच अस्थान है arrange करना है, त्री identical books, कितना तरीका से arrange कर सकते हैं, तो अगर यह सब distinct होता, तो आमसर होता five factorials, लेकिन अगर उसमें से कुछ identical objects है, तो इनका जो mutual arrangement है, जैसे अभी हम एको यहां रख दे, एको यहां इसको वहां उसको लिया, कहें कि different, it is same, तो इनको अपस महीं अदला-बदली करके, कितना हम लोग terms create कर पाते हैं, तो वो three factorial create होता है, उस सब को अब actually one किना है, यही distinct होता तो, इसको यहां उठा के यहां रख देते हैं, तो एक नया arrangement होता है, इसको यहां उठा के इससे divide करना है, इनके mutual arrangement के कारण, जो excess counting हो गया है, उतना से divide कर देना है, यहां जो लिखे है formula, यह है N distinct objects के mutual arrangements का कुल तरीका, N factorial, लेकिन अगर उसने कुछ identical objects भी समाया हुआ है, जिनके mutual अदला-बदली के कारण कोई नया arrangement create नहीं हो रहा है, तो you must divide by इस case में 3 factorial, इस case में 2 factorial, दे रहे हैं, कुछ और example, mathematics लिखा है, एक गो तीन चार, पांट, छे, साथ, आठ, आठ, नौदस, 11 alphabets है हाँ, question, इन सभी alphabets को अगर हम अदला-बदली करें, और नया शब्द बनाएं, cat, शब्द, इनी तीन alphabets को इस्तिमाल करके हम ATC लिख सकते थे, ACT लिख सकते थे, TAC लिख सकते थे, TCA, कुल कितना तरह से हम इन तीन alphabets को सरिया सकते थे, the answer is three factorial, यानि six तरीका से, सारा लिख्या नहीं है, अगर इन सब को हम arrange करकर के create करें, तो कुल कितना words हम create कर सकते हैं, जैसे cat के तीनों alphabets को arrange करके हम three factorial, six different words create हो सकता, meaning से मतलब नहीं है, तो कितना तरह से हम इनको arrange कर सकते हैं, अगर some distinct होता ना, तो answer 11 factorial हो जाता है, इतना, 11 alphabets, but they are not distinct, तो divide करना होता, इसमें जो जो identical नहीं से दो M, two M's दिख रहा है, two A's दिख रहा है, को छूटे का तो बताईएगा, वही important है, two T's दिख रहा है, और बाकी सब single single दिख रहा है, H, E, I, C and S, गिन लें, दो, दो चार, दो छे, और पाँच, इग्यारा, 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 किसी भी समय, अभी ही arrangement है, अब हम M को बदल दिख रहा है, तो उसको नया नहीं है किनेगा, तो उन लाइक ओप्जेट्स के विंच्वल अधला बदली के कारद, जो इतना भी तरीका से कर सकते हैं, उतना से दिवाइड करना होगा, M का अधला बदली, में डोट करियें, दो T का दो, कोई और लिख दीजिए अभी, M M यहां लिख दीए, T T लिख दीए, बाकी से, अब हम अगला अरेंजमेंट कियें कि अच्छा इसको यहां उठा के रख देते हैं, तो उसने कोई नया चीज नहीं क्रिएट करा, तो दिवाइड, बाइट मेनी अधली, इतना नया शब्द आप बना पाएं, एक पूल है, और इस पे कुछ आर्म्स बना हुआ है, इस तरह का हाथ जैसा है, जो रोटेट कर सकता है इस पूल के अबाओ, फॉर पोजिशन में इसको हम रख सकते हैं, इसको यहां, वहां, यहां, यहां, उसमें गुरूज बना होगा, ऐसे रख सकते हैं, या ऐसे, या ऐसे, या ऐसे, और ऐसा ऐसा, पाइड आर्म्स हैं, तीन आर्म एक, वन आर्म, आर्म वन, आर्म टू, आर्म थ्री, इन तीनों आर्म को हम चार डिस्टिंट पॉजिशन में सजा सकते हैं, इन में से कोई एक पस्तान आप, अब बहुत दूर में हैं, और इसमें रोशनी जल रहा है, बत्ती है, जो जल रहा है, हमने हम अगर किसी एक वक्त इस आर्म को इस पॉजिशन पे रखे हैं, इस आर्म को इस पॉजिशन पे और इस आर्म को इस पॉजिशन पे आप दूर से दिख जाएगा आपको, और हम लोग आपस में एक sign language बना लिए है, एक code book बना लिए है, signals हैं, हमारे पास नहीं है, communicate करने के लिए telephone नहीं है, यह है आपस में हम सब एक code book बना लेंगे, कि देखो जब हम उपर वाला जो आर्म है ना, वो जब positions का नाम रख देते हैं, 1, 2, 3, 4 positions, 1, 2, 3, 4, 1, तो उपर वाला आर्म जब position 2 पे होगा, अबीच वाला आर्म जब position 3 पे होगा, और लास्ट वाला आर्म position 4 पे होगा, तो तुम सकते हैं, code book जब सकते हैं, तो question है कि कुल कितना तरह का हम signals भेज सकते हैं, total how many, by adjusting the arms, नहीं question, तो इस एक आर्म को हम चार तरीका से different positions पे रख सकते हैं, इसको भी 4 आ इसको भी 4, so the answer is 4 into 4 into 4, total 64 signals हम लोग आपस में, code book में मेरे 64 signals हम लोग create कर सकते हैं, अगर हम लोग ऐसा add कर दें कि इसमें एक position of rest भी है, मतलब ये position of rest है, position 1, यानि तीनों signal जब position 1 पे होगा, तब बप्ती बुझा होगा और तुमको कोई signal नहीं मिल रहा होगा, यानि तब ही answer गलत हो गया, 4 into 4 into 4, 4 into 4 into 4, गलत हो गया, क्योंकि इसमें वो भी position count हो गया, जब तीनों का तीनों rest भे है, उसको minus कर देना है, यहाँ एक number लिखे हैं, इसमें seven digits है, आपको एक number बनाना है, greater than 10 to the power 6, greater than 10 to the power 6 मैंने 1 और 6 सुनना, और आपको जो भी number बनाते हैं, उसमें इन seven digit को इस्तमाल करना है, you are supposed to use all these digits, and create a number, बट जो भी number आप बनाये वो इससे बड़ा होना चाहिए, अगर हम इस तरह का कोई restriction आपको नहीं देते हैं, अखाली कहते हैं कि इन सातों digit को इस्तमाल करके number बनाना है, तो the question is simply of arrangement, इन सातों को अपने अस्थान पे अदला बदली, इसको वहाँ उसको वहाँ उसको वहाँ रख करके जतना तरह का numbers बना सकते हैं, तो हंचुरन जवाब देते, seven factorial without any restriction, the number of ways of arranging the seven digits, mutually arranging the seven digits amongst themselves. Seven factorial divide कर देते, तीन दिखरा है, तीन ठों, और दो दिखरा है, दो ठों, तो दो को आपस में अदला बदली करने का जो तरीका है, two factorial, और तीन ठों identical है, उनको आपस में अदला बदली करने का जो तरीका है, three factorial, इतना से divide कर देते, अब restriction है लेकिन, इतना सारा नंबर क्रियेट हम कर सकते थी, लेकिन आपको क्रियेट करना है सिर्फ वैसा नंबर जो 10 to the power 6 से बड़ा हो, दिखी तो ज़रा इसमें, सब नंबर तो 10 to the power 6 से बड़ा लग रहा है, सिवाए अगर 0 को इस अस्थान पे हम लिखते हैं, अब बाकी सब को हम बाकी अस तो 0 यहां लिख दे खली, उसको छोड़के तो बाकी सारा नंबर बड़ा होगा 10 to the power 6, तो चली गिंति कर लगते हैं कि इसमें से जो इतना सारा नंबर हम बनाए, अस्थान गदल गदल के, उसमें से कैठा नंबर था जिसमें कि 0 यहां लिख दिये थी, तो यहां 0 को फिक् इन्टो फेक्टो यहां यह उतना नंबर अफ नंबर है, जिसमें कि 0 इस अस्थान पे लिखा हुआ है, आँ सब्ट्राइक कर दिजे and you get the answer, तीन बक्सा है, 3 डिफरेंट बैग्स, बैग 1, बैग 2, बैग 3, और मेरे पास 10 different mangoes है, और उनको उसमें सरियाना है, कितने तरीका से सरिया सकते हैं, mango लिजिए, सरियाना शुरू कीजिए, mango 1, कितना तरीका से हम इसको रख सकते हैं, सजा सकते हैं, तीन इंड में से जालनें या इसमें या इसमें, अब दूसरा लीजिए, and followed one, come followed by another, followed by another, अब दूसरा लीजिए, उसको सजाने का तीन तरीका हैं, किसी एक में डाल सकते हैं, तीसरा को भी किसी एक में, इस तरह से, हर एक मेंगो को डालते वखत आपके पास तीन निकलतो होगा, तो 3 इंटो 3 इंटो 3 इंटो 3 इंटो 3 इंटो 3, यानि कि number of rows equal to 3 raised to the power of 10, बस केवल fundamental rule of counting clear होना चाहिए, आम सारा तरीका लिख सकते हैं, इस बहुत ज़्यादा है, जैसे एक तरीका है, इह आंगो मैंगो का लाव डे दे हम, M1, M2, M10, M1 को यहाँ डालते हैं, और M2 से लेके, M10 अपके सब को यहाँ डाल दे हैं, यह एक तरीका हुआ, अब इसमें एक भी नहीं डालें, M2, M3, M4 को यहां डाल दिए, अब फिर M5 से M10 यहां डाल दिए, एक दूसरा तरीका, ऐसा ऐसा के तरीका, अब इसके लिए इसा फर्मूला नहीं काम देगा, नहीं हम कुछ फर्मूलास बनाए हैं, situations के लिए, लेकिन हर सवाल में फर्मूला नहीं काम देगा, काम देगा वही fundamental principle of counting, इस सवाल को देखें, six friends to invite, using three servants, तो कितने तरह से आप invite कर सकते हैं? इंविटेशन भेजना शरू किजिए, किसी भी एक friend को कितने तरह से आप invite कर सकते हैं? चुकि you have three servants, तो आप S1, S2, S3 नाम देदें, तो friend 1 के पास आप S1, S2, S3 तीनों में से किसी एको भेज सकते हैं, प्रेंट्स के पास, फिर तीनों में से किसी हैं? हाँ, आप चाहें, तो छोग friend के पास एक ही servant को भेजें, S1, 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 आप के पास S2, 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 S3, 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 S1. एक चाहें, S1 भेजे, एक friend को और बागी पांचों के पास S2 भेज दियें, इस करदा का कितना चाहें, तो start inviting the friends, आप servants को भेजिएगा ना, invitation देने दिये, इच friend को कितने तरह सा invite कर सकते हैं, the question says, in how many ways can you invite your friends? तो इच फ्रेंड को कितने तरीका से कर सकते हैं, तीन, दूसरे को तीन, तीसरे को तीन, so the answer is 3 into 3 into 3 into 3, 3 to the power 6 इसका answer दा, आज यहीं आपक सबाफ्त करते हैं.